हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। मैं हूं पूजा मेहता और मेरे YouTube channel studynatic में आप सभी स्टूडेंट्स का welcome है। स्टूडेंट्स, यहाँ पर आज मैं क्लास ट्वेल्थ के अकाउंटिंग पढ़ा रही हूँ, जिसका chapter 2 ts grewal की बुक से उसके एक्सरसाइज के क्वेश्चंस मैं आपको कराने वाली हूँ। अभी तक हमने बहुत सारे क्वेश्चंस कवर कर लिए हैं। आज जो मेरा क्वेश्चन है वो है question number 60। तो पढ़िए अपनी स्क्रीन पर question number 60। Simrat and Bir are partner in a firm sharing profit and loss in the ratio three is to two. 31st March 2021. After closing the books of account, their capital account stood four lakh eighty thousand and 6 lakh. On 1st May 2020, 1 मई 2020 को सिमरत ने एडिशनल कैपिटल 1,20,000 इंट्रोड्यूस करी और बीर था उसने 60,000 रुपये निकाल लिए, विड्रॉ कर लिए, ठीक है ना। अब 1 अक्टूबर 2020 को सिमरत ने विड्रॉ कर लिए 2,40,000 उसकी कैपिटल में से और बीर ने इंट्रोड्यूस कर दिए 3 lakh. Interest on capital allow at 6%. It was notice the interest on capital 6% per annum had been omitted. यह सब के बाद पता चला कि जो 6% इंटरेस्ट ऑन कैपिटल था वो छूट गया। Profit for the year is 2,40,000 और जो ड्राइंग थी दोनों पार्टनर्स की वो 1,20,000 और 60,000 थी। यहाँ पर हमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बतानी है दो स्थितियों में, जब कैपिटल अकाउंट फिक्स्ड है तब और जब कैपिटल अकाउंट फ्लक्चुएटिंग है तब। तो अभी हम स्टार्टिंग में कौन सा देखेंगे, जब हमारा कैपिटल अकाउंट फिक्स्ड बनता है। इस स्थिति में हम क्या करेंगे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालेंगे। किसका? सबसे पहले हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालेंगे बच्चों सिमरत का। तो हम एक तरफ सिमरत लिख देंगे, ठीक है, और यहाँ पर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ठीक है बच्चों। अब क्या है, जो क्लोजिंग कैपिटल दी हुई है, दी हुई है ना क्वेश्चन में, क्लोजिंग कैपिटल कितनी दी हुई है सिमरत की, 4,80,000। अब क्लोजिंग कैपिटल में से ये हम कब कर रहे हैं, जब when capital, ये आपको ऊपर लिखना पड़ेगा फिक्स्ड। अब ओपनिंग कैपिटल निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो उसने विड्रॉ कर ली थी उसे वापस प्लस करना पड़ेगा। सिमरत ने जो विड्रॉ किया था ना, कब किया था, 1 अक्टूबर को, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, विड्रॉ कैपिटल। यहाँ पर आप चाहें तो ब्रैकेट में डेट लिख सकते हैं, 1 अक्टूबर 2020 को। कितनी विड्रॉ करी थी, 2,40,000, ठीक है। इन दोनों को प्लस कर देंगे तो कितना आएगा, 7,20,000। क्लियर। अब उसके बाद क्या कर देंगे, जो एडिशनल कैपिटल है अभी तक तो आपको ओपनिंग कैपिटल कैसे निकालते हैं ये आ ही गया होगा, तो एडिशनल जो कैपिटल है उसको क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। एडिशनल कैपिटल की डेट क्या है, फर्स्ट मई 2020। इसको जब माइनस करेंगे तो 6 लाख आएगा। अब इस 6 लाख पे हमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालना है 6%। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो पूरे साल का है 6 लाख पे 6%, तो कितना आ गया, 36,000। इसके अलावा हमें क्या करना है, जो फर्स्ट मई को एडिशनल कैपिटल लगाई थी उसने 1,20,000, उस पर भी तो उसको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलना चाहिए ना। कब तक का, मई से लेके मार्च तक का, थर्टी फर्स्ट मार्च तक का। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे बच्चों, plus interest on capital on additional capital, ठीक है। तो क्या करेंगे बच्चों, 1,20,000 का 6% का, 6% के हिसाब से फर्स्ट मई से थर्टी फर्स्ट मार्च, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी एंड मार्च, 11 मंथ का उसको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे देंगे। तो वो कितना आएगा हमारा, 600। तो यहाँ हम 600 लिख देंगे। और जो उसने पैसा निकाला था तो उसका थोड़ी मिलेगा उसको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। तो हम क्या करेंगे, जो विड्रॉ कैपिटल थी उसको माइनस कर देंगे। तो यहाँ लिखेंगे withdraw of interest on capital 2,40,000 पर, क्योंकि उसने 2,40,000 निकाले थे ना, तो 2,40,000 पर कितना परसेंट, 6%। कितने टाइम के लिए, अक्टूबर से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च के लिए, 6 महीने के लिए। कितना आ गया, पहले इन दोनों को क्या करेंगे, प्लस कर देंगे। तो आप जब छत्तीस छः सौ और क्या करेंगे, इसका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आ गया 7200, तो उसको माइनस कर देंगे, यहाँ आ जाएगा पैंतीस चार सौ। इस तरह सिमरत का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आएगा 35,400। क्लियर। अब इसी तरह से हम किसका निकाल लेंगे, बीर का भी निकाल लेंगे, ठीक है। अब इसी तरह से बीर का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकाल लेंगे। तो उसकी क्लोजिंग कैपिटल कितनी दी हुई है, 6 लाख रुपए। अब उसने विड्रॉ कब किया था, फर्स्ट मई 2020 को, ठीक है ना। जिस दिन उसने जो सिमरत थी उसने एडिशनल कैपिटल ऐड किया था, उसी दिन इसने बीर ने विड्रॉ कर लिया था। तो इसने विड्रॉ कितना किया था, 60,000। तो हम उसे प्लस कर देंगे क्योंकि हमें ओपनिंग कैपिटल पर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का कैलकुलेशन करना है। तो कितना आएगा, 6,60,000। अब क्या करेंगे, जो एडिशनल कैपिटल थी उसको माइनस कर देंगे। वो कब लगाई थी, फर्स्ट अक्टूबर 2020 को 3 लाख रुपए।
तो यहाँ पर आ गया तीन लाख साठ हजार रुपये। अब तीन लाख साठ हजार पर पहले तो क्या करेंगे, होल ईयर का लगा देंगे सिक्स परसेंट, कितना आ गया इक्कीस छः सौ। आप क्या करेंगे, जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल था, जो एडिशनल कैपिटल का, वो उसको मिलेगा ना, और तो कितना निकलेगा ये तीन लाख का छः परसेंट छः महीने के लिए, तो कितना हो जाएगा प्लस नौ हज़ार। और इसी तरह से जो विड्रॉ करी थी, विड्रॉ कितनी करी थी साठ हज़ार, तो साठ हज़ार का छः परसेंट कितने महीने के लिए, ग्यारह मंथ के लिए, तो उसे क्या करेंगे माइनस कर देंगे, और टोटल कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आ गया सत्ताईस तीन सौ। ठीक है, देखिए बच्चों, जब कैपिटल फ्लक्चुएटिंग होती है तब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैसे निकलता है, अब हम वो देखेंगे। ये मैंने यहाँ पर सिमरत और बीर दोनों का साथ में निकाला है। फिक्स कैपिटल का करते समय भी आप दोनों का साथ में निकाल सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि पहले सिमरत का निकालें फिर बीर का निकालें। जैसे यहाँ पर मैंने सिमरत और बीर लिखा है, वैसे ही आप फिक्स कैपिटल के लिए भी लिख सकते हैं। तो अभी हम देखेंगे कि जब हमारी कैपिटल फ्लक्चुएटिंग है तो किस तरह से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकलेगा। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर लिख देंगे क्लोजिंग कैपिटल चार लाख अस्सी हजार किसकी थी, सिमरत की थी, और छः लाख बीर की थी। ठीक है, अब है जो विड्रॉ किया, दोनों ने जो विड्रॉ किया उसको लिख देंगे विड्रॉ कैपिटल। दो लाख चालीस हजार किसने किया, सिमरत ने किया, और साठ हजार बीर ने किया। ठीक है, अब क्वेश्चन में दिया हुआ है कि जो ड्राइंग है वो प्रॉफिट के अगेंस्ट निकाली गई है। यहाँ पर हम फ्लक्चुएटिंग कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम कैपिटल का जब हम कैलकुलेशन करेंगे ओपनिंग कैपिटल का, तो सभी जो चीज़ें जो भी हलचल हुई है वहाँ पर उस सारी चीज़ों को हम यहाँ पर लिखेंगे। तो यदि ड्राइंग अगेंस्ट कैपिटल है तो उसे भी हम प्लस करेंगे। तो ड्राइंग अगेंस्ट कैपिटल कितना है, एक लाख बीस हजार और साठ हजार। ठीक है, इसके बाद क्या करेंगे, हम लेस करेंगे, जो एडिशनल कैपिटल है उसको हम लेस कर देंगे। कितनी थी एडिशनल कैपिटल, एक लाख बीस हजार और तीन लाख। ठीक है ना, क्वेश्चन को अपने सामने रखकर देखिएगा। उसके बाद अब क्या, जो प्रॉफिट का शेयर था उसको भी माइनस करेंगे, शेयर ऑफ प्रॉफिट कितना प्रॉफिट था? दो लाख चालीस हजार था ना, इसको कितने में डिवाइड कर देंगे? थ्री इस टू टू में दोनों पार्टनर्स में। तो एक लाख चवालीस हजार सिमरत का और छियानवे हजार बीर का। अब इसको प्लस कर लेंगे और माइनस कर लेंगे, मतलब इन दोनों को क्या करेंगे, इन तीनों को प्लस करके इन दोनों में से माइनस कर लेंगे, तो क्या आएगा? Five seven six triple zero three two four triple zero. Clear हो रहा है ना? अब ये तो क्या निकल गई बच्चों, अपनी ओपनिंग कैपिटल निकल गई। अब हम निकालेंगे हमारा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पहले सिमरत के लिए निकालेंगे, ठीक है। दोनों का पूरे साल का कितना निकलेगा, पहले तो हम पूरे साल का निकालेंगे ना। Five seven six triple zero, इसका सिक्स परसेंट निकलेगा चौंतीस पाँच सौ साठ। और फिर इसी तरह से बीर का निकाल लेंगे, three two four triple zero, इसका सिक्स परसेंट निकलेगा उन्नीस चार सौ चालीस। ये तो हमने पूरे साल का निकाल लिया। अब क्या करेंगे हम, एडिशनल कैपिटल पे निकालेंगे, तो एडिशनल कैपिटल का इंटरेस्ट निकालेंगे, जैसा आपने उसमें निकाला था ना, सेम वैसा ही निकलना है। कितना आएगा, एक लाख बीस हजार पे छः परसेंट ग्यारह महीने के लिए, तो बच्चों कितना आएगा, करिए कैलकुलेशन, छियासठ सौ। और यहाँ पर बीर का करेंगे तीन लाख का छः परसेंट छः महीने के लिए नौ हज़ार। इसी तरह से माइनस कर देंगे जो विड्रॉ किया है, विड्रॉ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ठीक है। विड्रॉ में भी आप करिए, दो लाख चालीस हजार किसने निकाले थे, सिमरत ने, कितना परसेंट, छः परसेंट छः महीने के लिए, और इन्होंने निकाले थे साठ हजार, छः परसेंट ग्यारह महीने के लिए। करिए इनका कैलकुलेशन, सेवन टू डबल ज़ीरो, इनको ब्रैकेट में आप वर्किंग नोट में भी लिख सकते हैं चाहें तो, सेवन टू डबल ज़ीरो और डबल थ्री डबल ज़ीरो, और फिर इनको प्लस कर लेंगे टू फाइव वन फोर ज़ीरो। इस तरह से जब कैपिटल फ्लक्चुएटिंग है तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकलेगा। आप वीडियो को पॉज करिए, इसे नोट करिए और फिर से समझने की कोशिश कीजिए। अब आ जाते हैं हम हमारे question number 61 की तरफ।
Profit earned by partnership firm for the year ended 31st March 2021 were distributed equally between the partners Pankaj and Anu. Without charging interest on drawing, वो interest on drawing को चार्ज करना भूल गए। Interest due to the drawing for Pankaj 3000 and Anu 1000. Pass necessary adjustment entry, मतलब इनका जो प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन होना था वो इक्वली होना था और ये इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का पेमेंट करना पार्टनर्स फर्म को भूल गए। ऐसी स्थिति में हमें जनरल एंट्री पास करनी है और इनका एडजस्टमेंट करना है। तो बच्चों सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, आपको पता है ना, मैंने बताया था कि थोड़ी सी स्पेस छोड़ देनी है आपको जनरल एंट्री के लिए, ठीक है ना। तो हम यहाँ क्या करेंगे, थोड़ी सी स्पेस छोड़ देंगे जनरल एंट्री के लिए। फिर हम यहाँ पर बनाएंगे एडजस्टमेंट की टेबल, ठीक है, एडजस्टमेंट की टेबल बनाएंगे हम, ठीक है, किसकी, अनु की और पंकज की। पहले पंकज की, फिर अनु की, और यहाँ पर टोटल, ठीक है, इस तरह की टेबल बना लेंगे। अब क्या करेंगे, interest on drawing, interest on drawing partner द्वारा चुकाया जाता है किसको, फर्म को। अब वो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग वो पार्टनर फर्म को चुकाना भूल गए, तो मतलब क्या हुआ इससे कि जो पैसा है वो पार्टनर्स के पास है, पार्टनर्स के पास है ना पैसा। तो हम क्या करेंगे, जब कोई पैसा पार्टनर के पास होता है तो वो पार्टनर के अकाउंट में क्या होता है, क्रेडिट होता है। क्योंकि आप, हमने पढ़ा ना कि जितने भी रिसीप्ट होते हैं वो क्रेडिट होते हैं और जितने भी पेमेंट होते हैं वो डेबिट होते हैं। तो वो पैसा किसके पास है, पार्टनर के पास है। तो यहाँ पर हम क्या कर देंगे, ब्रैकेट में क्रेडिट कर देंगे और क्या लिख देंगे, कितना है, 3000 और 1000, मतलब 4000। अब जो पैसा पार्टनर के पास है वो किसी ना किसी रूप में फर्म ने पार्टनर को तो दिया ही होगा ना, आ, उसने इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं लिया तो किसी ना किसी रूप में पार्टनर को दिया होगा। तो किस रूप में दे सकती है फर्म पार्टनर को पैसा, प्रॉफिट के रूप में ही दे सकती है ना। तो इन 4000 को यदि फर्म ने पार्टनर को प्रॉफिट के रूप में दिया होगा तो कैसे दिया होगा, इक्वली दिया होगा, क्योंकि उसमें लिखा है ना क्वेश्चन में कि प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन इक्वली किया जाता है। तो हम यहाँ पर क्या कर देंगे, 2000 2000, और यहाँ पर क्या लिख देंगे, प्रॉफिट रॉन्गली डिस्ट्रीब्यूटेड।
अब जब ये रॉन्गली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा तो क्या करेगी फर्म, इनसे पैसा लेगी, पार्टनर से पैसा लेगी ना, तो इसको हम क्या कर देंगे, यहाँ पर फर्म लेगी ना पार्टनर से पैसा, तो यहाँ पर हम इसे डेबिट कर देंगे और फिर क्या करेंगे, इन्हें माइनस कर देंगे। तो यहाँ पर भी 1000 आया, यहाँ पर भी 1000 आया, पर ये 3000 यहाँ पे ज़्यादा है तो इसे यहाँ पर क्रेडिट कर दिया, यहाँ पर 2000 ज़्यादा है तो इसे यहाँ पर डेबिट कर दिया। तो एंट्री क्या होगी, general entry, Anuj capital account debit to Pankaj capital account, 1000 और 1000। यहाँ पर लिख देंगे adjustment of interest on drawing. Clear, समझ में आया ना आपको? यहाँ पर जो भी पार्टनर अकाउंट में जो भी हलचल होती है सिर्फ उसी से रिलेटेड एंट्री को हम डेबिट या क्रेडिट करते हैं। हमें पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट नहीं देखना, हमें कुछ भी नहीं देखना है। पार्टनर के पास जो पैसा पहुंचा उसके लिए रिसीप्ट हुआ तो वो क्रेडिट साइड आएगा। यहाँ पर जब पार्टनर से कोई हम पैसा वापस लेंगे तो उसके लिए खर्चा हुआ तो वहाँ क्या, तो यहाँ क्या आएगा, डेबिट आएगा। आया हुआ क्लियर आपको? अब पढ़ते हैं हमारा next question, question number 62। Ram, Mohan and Sohan were partner sharing profit in the ratio of two is to one is to one. Ram withdraw 3000 every month, Mohan withdraw 4000 every month. Interest on drawing 6% was charged, whereas the partnership deed was silent about interest on drawing, showing the working clearly and pass necessary general entry. यहाँ पर ये बताया गया है कि जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है कौन-कौन से तीनों पार्टनर का two is to one is to one है। जो 3000 जो राम है वो हर महीने निकालता है, मोहन क्या करता है हर महीने 4000 निकालता है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का क्या करा इन लोगों ने, 6% के हिसाब से फर्म को चुका दिया, जबकि जो पार्टनरशिप डीड थी वो साइलेंट थी। जब पार्टनरशिप डीड साइलेंट होती है तो किसी भी तरह का कोई भी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं चुकाया जाता है। तो यहाँ पर हमें सही जनरल एंट्री करनी है। तो सबसे पहले तो हम इतनी स्पेस छोड़ देंगे और यहाँ एक एडजस्टमेंट की टेबल तैयार कर देंगे। ठीक है, इस तरह की टेबल तैयार करने के बाद बच्चों सबसे पहले हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकालेंगे जो गलत तरीके से पार्टनर्स ने फर्म को दे दिया है। उन्हें देना ही नहीं था फर्म को, क्योंकि इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग तो पार्टनर्स की तरफ से फर्म को दिया जाता है। जब पार्टनरशिप डीड ही साइलेंट है तो वो क्यों दे, ठीक है ना, कोई भी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग वो नहीं देंगे, लेकिन उन्होंने दे दिया। तो यहाँ पर हम लिखेंगे interest on drawing wrongly debited. अब कैसे निकालेंगे इसका कैलकुलेशन, कैसे करेंगे बच्चों? राम की कितनी थी? तीन हज़ार ड्राइंग था जो वो हर महीने निकालता था, ठीक है। हर महीने मतलब तीन हज़ार इंटू ट्वेल्व कितना आया? छत्तीस हज़ार। और छत्तीस हज़ार का कितना दिया हुआ है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का रेट, उन्होंने किस रेट के हिसाब से फर्म को दे दिया? छः परसेंट के हिसाब से, सिक्स परसेंट। और जब कोई डेट नहीं दी होती है तो एवरेज पीरियड मेथड का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हम छः महीने के हिसाब से इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग ये मान लेंगे कि पार्टनर्स ने फर्म को दे दिया है। तो इसका जब हम कैलकुलेशन करेंगे तो आएगा वन ज़ीरो एट ज़ीरो, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर क्या करेंगे हम, सोहन का करेंगे। मोहन ने तो कुछ नहीं दिया, बहुत होशियार है, ठीक है ना। सोहन ने क्या किया, चार हज़ार रुपये वो हर महीने निकालता था, तो उसने अड़तालीस हज़ार निकाले। उस हिसाब से छः महीने, छः परसेंट के हिसाब से छः महीने का कितना आ जाएगा, चौदह सौ चालीस, ठीक है। ये गलत तरीके से क्या किया, जो पार्टनर्स थे उन्होंने फर्म को दे दिया। तो यहाँ पर क्या होगा, जब पार्टनर्स ने फर्म को दिया तो फर्म क्या करेगी, पार्टनर्स को वापस देगी पैसा। जब फर्म पार्टनर्स को वापस पैसा देगी तो फर्म पार्टनर्स के पास पैसा आ जाएगा ना, पैसा तो आएगा पार्टनर के पास, क्योंकि फर्म जब पार्टनर को पैसा देगी तो उसके पास क्या होगा, रिसिप्ट होगा। तो रिसिप्ट कहाँ आएगा, क्रेडिट में आएगा। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, क्रेडिट लिख देंगे। अब क्या हुआ भैया, पैसा वापस दे दिया, लेकिन पार्टनर्स के पास किसी ना किसी रूप में तो ये पैसा होगा ही ना। तो हमें यहाँ पे यही मानना है कि ये पैसा किसके रूप में है, प्रॉफिट के रूप में। तो यहाँ पर लिखेंगे प्रॉफिट टू बी क्रेडिटेड। तो अब भैया ये प्रॉफिट के रूप में तुम्हारे पास पैसा था तो तुम्हें फर्म को वापस देना पड़ेगा। तो ये जो दोनों का प्लस करेंगे हम वन ज़ीरो एट ज़ीरो, क्योंकि हिसाब तो क्लियर होना चाहिए, और वन वन फोर ज़ीरो इन दोनों का प्लस करने पे आएगा पच्चीस सौ बीस। अब जब आप फर्म को वापस करोगे पैसा तो सिर्फ ये दो पार्टनर को पैसा वापस नहीं करना होगा, तीनों पार्टनर को जो इक्वली जो रेशो दिया है उस रेशो में फर्म को पैसा वापस करना पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या करेंगे, जो रेशो दिया हुआ है, क्या रेशो दिया हुआ है आप देखिए क्वेश्चन में, two is to one is to one. तो जब हम टू फाइव टू ज़ीरो को two is to one is to one में बांटेंगे तो बारह सौ साठ यहाँ आएगा, छः सौ तीस यहाँ आएगा और छः सौ तीस यहाँ आएगा। अब आप माइनस कर लीजिए तीनों को, एक सौ अस्सी, छः सौ साठ और आठ सौ दस। अब ये देखिए ये क्रेडिट है तो ये डेबिट हो जाएगा, ठीक है। अब ज़्यादा कौन सा था, ये नीचे वाला ज़्यादा है तो इसे डेबिट कर देंगे, ये नीचे वाला ज़्यादा है तो इसको भी डेबिट कर देंगे, इसमें ऊपर वाला ज़्यादा है तो इसको क्रेडिट कर देंगे। और इसी के हिसाब से हम एंट्री कर देंगे राम capital account, clear हो रहा है कि नहीं बच्चों? डेबिट, फिर Mohan capital account debit to Sohan account, और फिर यहाँ पर क्या करेंगे, 180, 630 और 810, और ब्रैकेट में क्या लिख देंगे बच्चों, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग एडजस्टमेंट। ये तो आप बच्चों अपने हिसाब से कुछ भी लिख सकते हैं, ये तो एक ब्रीफ में बताया जाता है कि आपने किस चीज़ की एंट्री की है। क्लियर? अब आ जाते हैं आज के वीडियो के हमारे लास्ट क्वेश्चन, question number 63 की तरफ। Meeta and Usha are partners in a firm sharing profit the ratio two is to three. The capital account as on 1st April 2015 showed balance one lakh forty thousand and one lakh twenty thousand. The drawing of Meeta and Usha during the year 2015-16 were 32,000 and 24,000. Both the amount were withdrawn on 1st January 2016. अब इसके बाद ये आइटम्स हैं जो छूट गए हैं, फाइनल अकाउंट तैयार करने के बाद पता चले हैं। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 6% था, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी 6% था। मीता को जो कमीशन पूरे साल का मिलना था वो 8,000 मिलना था। अब इसके लिए हमें जनरल एंट्री को पास करना है। तो बच्चों सबसे पहले तो आप जनरल एंट्री के लिए स्पेस छोड़ देंगे और स्पेस छोड़ने के बाद एडजस्टमेंट करेंगे। तो हम यहाँ पर एडजस्टमेंट करते हैं, ठीक है। क्या करेंगे, एडजस्टमेंट की टेबल बना लेंगे। कितने पार्टनर्स हैं? दो पार्टनर्स हैं, मीता एंड उषा, मीता एंड उषा, ठीक है। अब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ठीक है, कितना, 1,40,000 पे 6%, 8,400। उषा का कितना, 1,20,000 पे 6%, कितना आया, 7,200 आया। ये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की बात हो रही है। टोटल कितना हो गया, पंद्रह छः सौ हो गया, ठीक है। अब कितना था ये, 6%। अब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, ठीक है, ये कितना था, 1 जनवरी से लेके 31 मार्च तक का इसका कैलकुलेशन होगा। तो हम यहाँ लिख देंगे 1 जनवरी टू 31 मार्च।
कैसे निकालेंगे? तीन लाख बीस हज़ार का छः परसेंट के हिसाब से तीन महीने का चार सौ अस्सी आएगा बच्चों। इसी तरह से उषा का कितना आएगा? चौबीस हज़ार का छः परसेंट के हिसाब से तीन महीने का तीन सौ साठ आएगा और टोटल आठ सौ चालीस आ जाएगा। और फिर करेंगे हम कमीशन का एडजस्टमेंट। कमीशन सिर्फ मीता को मिलेगा आठ हज़ार। इन सब का कैलकुलेशन करने के बाद टोटल आएगा one five nine two zero and six eight four zero और टोटल बाईस सात सौ साठ। अब क्या होगा बच्चों, ये जो होगा ये राइट शेयर होगा जो पार्टनर्स को पहुंचना चाहिए, और जब ये पार्टनर्स के पास पहुंचेगा तो पार्टनर के पास तो पैसा आ जाएगा ना। जब पार्टनर के पास पैसा आएगा तो क्या होगा? क्रेडिट होगा। लेकिन ये पैसा पहले किसी ना किसी रूप में पार्टनर्स ने फर्म को चुकाया तो होगा ना, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम? Wrong share two is to three. यदि रेशो दिया है तो उस रेशो में डिस्ट्रीब्यूशन कर देते हैं और यदि नहीं दिया है तो इक्वली कर देते हैं। जब हम टू इस टू थ्री में करेंगे तो यहाँ आएगा नाइन वन ज़ीरो फोर और वन थ्री सिक्स फाइव सिक्स, ठीक है, double two seven six zero. और जब हम माइनस करेंगे तो कितना आएगा? सिक्स एट वन सिक्स और यहाँ आएगा सिक्स एट वन सिक्स। यहाँ पर वन फाइव नाइन टू ज़ीरो ज़्यादा है तो यहाँ इसे हम क्रेडिट कर देंगे और यहाँ पर नीचे वाला ज़्यादा है तो इसे डेबिट कर देंगे। बस अब जो उषा है, Usha capital account debit to Meeta's capital account credit हो जाएगा, जो आपको एडजस्टमेंट से पहले करना है। मैं बाद में कर रही हूँ पर आपको पहले करना है। और यहाँ लिख देंगे एडजस्टमेंट मेड, ठीक है, दोनों अमाउंट डाल देंगे six eight one six, six eight one six. Clear? इस तरह से यहाँ पर हम इस पास्ट एडजस्टमेंट के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। यदि कोई भी प्रॉब्लम होती है, किसी भी तरह का कोई डाउट होता है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अब आगे के क्वेश्चन हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।